हेलो फ्रेंड्स नमस्कार फ्लार्स इन किचन गार्डन चैनल पर मैं कविता आप सभी दोस्तों का फिर से बहुत बहुत स्वागत करती हूँ कैसे हैं आप सभी आई होप आप सभी बहुत अच्छे होंगे फ्रेंड्स तो आज मैं कुछ ऐसी स्पेशल जानकारी लेके आई हूँ को एक महीना और चलता और फिर मर जाता है तो लोगों को कटिंग लगाने के उपर से भरोसा भी उठ जाता है तो उसी से रिलेटेड आज का यह वीडियो होने वाला है तो वीडियो को पूरा देखिएगा बिना स्किप किये और अगर मेरे चैनल पर नहीं हुए तो इसे सब करी दूँगी एक हाइब्रिट टी रोस जो होता है वो हाइब्रिट किया हुआ रहता है यानि कि ग्राफ्ट किया हुआ रहता है तूसरा है कश्मीरी गुलाब जो की कटिंग से ग्रो किया हुआ रहता है उसमें भी हाइब्रिड होते हैं आइब्रिड वेराइटी जाती है तो अगला गुलाब होता है देसी गुलाब जो कि आप अपने गार्डन में कहीं भी बारा महिने में वो फूल देता है आप कभी भी लगाईए कहीं भी लगाईए उस प्लांट को कोई प्रॉब्लम नहीं होती है ना गर्मी से ना ठंड से वो फ्लावरिंग करता रहता है तो अगर आपको continuous flowering चाहिए तो देसी गुलाब लगाईए काफी खुश्बू भी होती पूजा पार्ट में भी काफी यूज में आता है और काफी फायदे में दोता है लेकिन बहुत से लोगों को वेराइटी मेंटेन करने का शौक होता है कि हमें इस कलर का गुलाब चाहिए तो हर तरीका का अलग-अलग वेराइटी के जो गुलाब होते है वो grafted की होते है तो सबसे पहले मैं आपको यह बता दूंगे कि graft किया हूँ गुलाब आप अगर उसको cutting से grow करते हैं तो वो grow तो हो जाएगा लेकिन वो जादा दिन सर्वाइब नहीं कर पाएगा जादा से जादा 6th month और minimum 2 month इसके बाद उसमें या तो एकादी flowering होगी और वो धीरे-धीरे die back हो जाएगा क्यों क्योंकि उसकी capacity इतनी नहीं है आपके यहां का जो atmosphere है यानि कि जो गर्मी होती है जो बारिश होती है वो सहन नहीं कर पाता इसलिए उससे graft किया जाता है जंगली गुलाब के उपर क्योंकि जंगली गुलाब क्या होता है न? हर मौसम को मजबूती ही से रहता है वो यानिकि उसकी जो जड़े होती है वो मजबूती से बनी होती है जंगली गुलाब की और उसको hybrid करके graft करके graft वाली technique से उसको बनाया जाता है अगर आप वो technique से graft करके और उसको propagate करना चाहते हैं तो कर सकते हैं आपको एक जंगली गुलाब का पौधा भी maintain करके रखना होगा लाके रखना होगा ताकि उसी के उपपर आप उसे कर सके वरना आप nursery से purchase कर सकते हैं हाँ लेकिन एक बात और है कि गंले में अगर आप गुलाब होगाते हैं तो hybrid वाले जो गुलाब होते हैं वो ज़्यादा समय तक नहीं चल पाते हैं 2 या 3 साल ज़्यादा से ज़्यादा लेकिन अगर आपने उन्हें ज़्यादा गर्मी में थोड़ा सा शेट दे दिया और पानी अच्छे से डाला और अगर आपने winter में उसे full sunlight में प्लेस किया और watering और watering नहीं होने दी winter में तो ये बारिश में ठंड में गर्मी में अगर तीन मौसम में आपने इसको समहाल के रख लिया ना hybrid tea को तो ये बहुत ही आसानी से आपके garden में सालो साल बना रह सकता है मेरे पास ऐसे भी hybrid tea roses है जो पिछले तीन साल से मेरे पास है और मैं ये चाहती हूँ कि आगे भी मैं उनको समहाल के रख सकूँ ताकि मुझे दूसरे roses ना पर्चेस करना पड़े तो friends hybrid tea roses वो होते हैं जिनमें एक डंडी में एक ही फूल खिलता है यानि कि एक ब्रांच पे एक ही फूल आता है और या फिर दो या तीन फूल आ जाते हैं लेकिन जो जादा गुच्छों में साथ आठ फूल आते हैं वो फ्लॉरी बंडा होते हैं तो फ्लॉरी बंडा भी hybrid variety होती है उसको भी आप propagate hybrid तरीके से कीजिए यानि कि grafting वाले तरीके से और उसकी grafting आपको गराती है तो आप जरूर कीजिए अब कश्मीरी roses की बात करते हैं तो कश्मीरी roses को आप cutting से grow कर सकते हैं अगर आप उसकी care करेंगे तो वो आगे और भी जादा समय तक survive कर सकता है उसमें कोई problem नहीं है इसमें आपको hybrid करने की आपको graft करने की कोई भी जरूरत नहीं है और last गुलाब के बारे में हम बात करते हैं देसी गुलाब तो आप कोई सी भी cutting ले लीजिए कैसी भी ले लीजिए और आप उसे लगा दीजे देसी गुलाब आसानी से चलने लगता है और उसको भी सर्दी गर्मी और बारिश में थोड़ा धिहान रख लेंगे बारिश में तो खेर कोई बात नहीं कोई प्रॉब्लम नहीं ठंड में भी कोई प्रॉब्लम नहीं है हाँ देसी गुलाब थोड़ा ठंड में थोड़ी से कम फूल देता है लेकिन देता है और गर्मी में आप उसे थोड़ा सा शेट में ले लेंगे इस से रिलेटेट अगर आपको और भी कुछ पूछना है तो पूछ सकते हैं ग्राफ्ट देखी इस तरीके से होता है नीचे एक छोटी सी गिठान होती वहीं से हाइब्रीट किया हुआ रहता है और इस तरीके से प्रॉपगेट होते हैं आपको पसंद आया होगा जानकारी पसंद आई होगी वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक कीजिए शेयर कीजिए मेरे चैनल पनी होए तो सब्सक्राइब जरूर कीजिए इस से रिलेटेट कोई भी क्वेश्चन करना चाहते हैं तो कर सकते हैं मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, फिर किसी नहीं जानकारी के साथ, तब तक के लिए, बाई, टेक केल, जैसी कृष्णा.